हलो दोस्तों स्वागत आपका अपने चैनल पजल मेनिया बेतंकुर में जैसा कि काफ़ी सारे स्टूडेंट्स हैं जो SBI के लाइट 2021 की नोटिफिकेशन का इंतिजार कर रहे हैं खासकर काफ़ी सारे नए स्टूडेंट्स बहुत सारे नए स्टूडेंट्स 2020 के एक्जाम के लिए तैयारी शुरू कर दिये और बार बार एकी चीज पूछ रहे हैं कि सर SBI के लाइट 2020 का जो नोटिफिकेशन है वो किस महीने में एक्सपेक्ट कर सकते हैं अगर नोटिफिकेशन की बात कर लें तो यह तो कनफर्म है कि नोटिफिकेशन आपका आना है अब यह देखना है कि मार्च के लास्ट में आता है या अप्रेल के स्टार्टिंग में आता है और ये भी हम लोगों पता है कि जब कोई notification आना होता है या कोई रिजल्ट आना होता है या कोई भी चीज आनी होती है तो कोई ना कोई fake PDF हमें market में देखने को मिल जाती है खासकर SPI में SPI किलर 2020 मेंस का result आना था तब भी हमें fake PDF देखने को मिली थी SPI P.O. का notification नहीं आ रहा था तब हमें देखने को मिली और अभी भी जब SPI किलर 2020 का notification आना है अभी भी fake PDF देखने को मिल रही है जो काफी circulate हो रही है कोई पराने येर का जो notification PDF है जिसमें date को update करके market में circulate किया जा रहा है तो आप ऐसे fake PDF पर बिल्कुल भी ध्यान ना दे कोई भी notification आएगा या कोई भी news आएगा वो SPI की website पर update हो जाएगा अब notification दो बहुत जल्दी आपको देखने को मिलने वाला है तो जो नए students हैं उनसे यही कहेंगे कि आप बल्लकुल पढ़ाई पर focus करें क्योंकि आपको pre plus means दोनों की तयारी साथ में करनी है चाहे आप पुराने students हो चाहे आप नए students हो आपको दोनों की तयारी पहले से करनी है क्योंकि आप वो समय नहीं है जब pre exam आप देते हो उसकाट pre का result आता है फ़र सोचो कि आप means की तयारी करेंगे क्योंकि खासकर SPI में देखने को मिल गिया मात्र 8 या 10 दिन पहले pre का result आउड करते हैं तो मात 10 या 11 देन या 8 दिन ऐसे समय मिलता है में mans के लिए इतने में mans की तयारी नहीं होती है इसलिए आप pre plus mans की तयारी दोनों आद में कीजिए और आपको यह focus नहीं करना है कि notification आएगा तब तयारी करेंगे या exam date आएगी तब तयारी करेंगे अगर आपको selection लेना है तो बिल्कुल तयारी मिल लगी रही है और जिनका RRB PO, RRB CLARK में selection हुआ है उनको बहुत बहुत सबकामना है और कोई भी आपका doubt है या कोई भी चीज आपको SPI के लिएर की notification की तयारी को लेकर पूछना है तो आप बिल्कुल comment में पूछ सकते है उसका reply आपको बिल्कुल किया जाएगा क्योंकि मैं एक चीज समझता हूँ कि जितना important video होता है उतना ही जाना important comment की reply भी होते है आपके doubt की reply भी होते है इसलिए आप बिल्कुल comment में पूछ सकते है जो भी आपका doubt है बाकी मिलते हैं for next video में जब तक के लिए धन्यवाद